Welcome you all on Board Exam Warriors. So friends, हाजिर हूँ आपके सामने एक नई वीडियो लेकर जो है बीपीएससी से रिलेटेड। यस फ्रेंड्स, बीपीएससी ने एक ऐसी चौंका देने वाली न्यूज़ दी है जिसको सुनकर आप भी हैरान हो जाएंगे और आप ही डिसाइड कीजिएगा कि ये विद्यार्थियों के पक्ष में है या नहीं। सो चलिए अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं बीपीएससी ने क्या ब्रेकिंग न्यूज़ दी है। तो उससे पहले friends, this is my channel Board Exam Warriors. Do like, share and subscribe my channel for such useful and informative videos. Friends, अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लीजिए और अपने फ्रेंड्स तक भी ज़रूर शेयर कीजिए, क्योंकि ऐसी इन्फॉर्मेशन सभी को टाइम पर ही चाहिए होती है और मैं पूरी कोशिश करती हूँ कि आप तक ये इन्फॉर्मेशन टाइम तक ही पहुँच जाए। तो चलिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये है आज की न्यूज़। और क्या है न्यूज़, जरा पढ़िए हेडिंग। अभ्यर्थी तय करेंगे नेगेटिव मार्किंग का स्वरूप। यस फ्रेंड्स, बहुत ही ज़्यादा बड़ी न्यूज़ है कि अब स्टूडेंट खुद ही तय करेंगे कि नेगेटिव मार्किंग का फीचर कैसा रहना चाहिए। देखिए, बीपीएससी ने अड़सठवीं परीक्षा में नेगेटिव मार्किंग का स्वरूप कैसा हो यह अभ्यर्थियों की राय से तय किया जाएगा, ये बोला है। और इससे पहले वाली जो वीडियो है, आप लिंक दी हुई है ऊपर, उसको देख सकते हैं। और देखिएगा कि उसमें ऊपर जो लिंक है उसमें देखिएगा, इससे पहले की न्यूज़ थी कि बीपीएससी ने ये बोला था कि स्टूडेंट से फॉर्म फिल कराते टाइम ही ये पूछ लिया जाएगा कि नेगेटिव मार्किंग होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए। उसके आगे की आज ही न्यूज़ आई है कि आप लोग और हम लोग खुद ही ये तय करेंगे कि नेगेटिव मार्किंग का स्वरूप कैसा होना चाहिए। तो देखिए, बैठक में ये पूरा निर्णय लिया गया है। आयोग की ओर से अड़सठवीं बीपीएससी में पचास स्टार मार्किंग प्रश्नों के अधिक अंक व नेगेटिव मार्किंग की भी बात की गई थी, जिस पर अभ्यर्थियों की ओर से विरोध दर्ज कराया गया था। अब नेगेटिव मार्किंग को लेकर आयोग की ओर से नए सिरे से तैयारी की जा रही है। यस फ्रेंड्स, परीक्षा की अधिसूचना अब अगले हफ्ते में जारी हो सकती है। तो आपको ये भी इंफॉर्मेशन मिल गई है कि नेक्स्ट वीक तक आपको इस परीक्षा की that is sixty eighth BPSC की सूचना मिल सकती है। सो फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लीजिए, क्योंकि वो भी इंफॉर्मेशन जैसे ही आती है मैं आप तक सबसे पहले प्रोवाइड कराऊंगी। तो देखिए, फाइनली जो इतनी बड़ी न्यूज़ लिखी हुई है उसका कंक्लूज़न ये है, अभ्यर्थियों के लिए विकल्प, तीन विकल्प दिए हुए हैं आयोग ने। नंबर वन क्या है, केवल 50 स्टार मार्किंग वाले प्रश्नों की नेगेटिव मार्किंग हो, इसके लिए दो अंक रखे जाएं और point five zero negative marking के प्राविधान हो। मीन्स क्या हुआ इसका मतलब कि फिफ्टी स्टार वाले जितने भी क्वेश्चंस रखे जाएंगे उनके लिए आपसे पूछा गया है कि क्या वो क्वेश्चन दो मार्क्स का हम रख सकते हैं या नहीं, और साथ में नेगेटिव मार्किंग के लिए आपको बोला है कि अगर आपका एक क्वेश्चन गलत हो जाता है तो zero point five zero that mean one by fourth की नेगेटिव मार्किंग हम रख सकते हैं या नहीं। सो ओवरऑल फर्स्ट वाले जो ऑप्शन है उसका मतलब ये हुआ कि दो मार्क का एक क्वेश्चन हो और अगर चार क्वेश्चन आपके गलत हो जाएं तो एक सही क्वेश्चन उसमें से कट जाएगा। तो ये होती है वन फोर्थ की नेगेटिव मार्किंग। चलिए सेकंड ऑप्शन पर चलते हैं। केवल 50 स्टार मार्किंग वाले प्रश्नों की नेगेटिव मार्किंग हो और इसके लिए एक अंक रखे जाएं, इसमें भी point two five negative marking की प्रावधान हो। सो, बिल्कुल ऊपर वाले का थोड़ा सा एक्सटेंशन किया है इन्होंने। क्या बोला है कि ऊपर वाले में आपसे बोला था कि 50 स्टार वाले क्वेश्चनों के लिए ही मार्किंग हो और दो मार्क का एक क्वेश्चन रखा जाए। सेकंड ऑप्शन में दे रखा है कि वही 50 स्टार वाले क्वेश्चंस की मार्किंग हो और एक क्वेश्चन एक मार्क्स का ही हो और इसमें भी negative marking one four that means zero point two five रखने की बात की गई है। तो आप समझ गए होंगे zero point two five that means one by four की नेगेटिव मार्किंग कैसे निकाल दें ज़ीरो पॉइंट टू फाइव, तो ये देख लीजिए ज़ीरो पॉइंट टू फाइव को आप पॉइंट हटाइए और हंड्रेड का डिवाइड कर दीजिए, तो ये वन टाइम और ये फोर टाइम, तो इस तरह से निकालते हैं वन बाय फोर की नेगेटिव मार्किंग। I hope आपको समझ में आ गई होगी। सो, आगे देखते हैं नेक्स्ट ऑप्शन नंबर थ्री, सभी डेढ़ सौ प्रश्नों पर नेगेटिव मार्किंग हो और इसके लिए zero point two five negative marking का प्रावधान हो। तो लास्ट ऑप्शन आपके पास ये है कि जो भी वन फिफ्टी क्वेश्चंस टोटल आने हैं उन सभी की नेगेटिव मार्किंग हो और कितने की, वन बाय फोर की। तो ऑन द होल क्या रहा कि आपके पास तीन और तीन चॉइस रहेंगी नेगेटिव मार्किंग को लेकर। क्या क्या, नंबर वन, फिफ्टी स्टार वाले जो क्वेश्चंस हैं, फिफ्टी स्टार मार्किंग वाले, उनको दो मार्क का एक क्वेश्चन हो और वन बाई फोर की नेगेटिव मार्किंग हो। सेकंड ऑप्शन ने आपको बताया कि फिफ्टी स्टार वाले जो क्वेश्चंस हैं वही रहें और नेगेटिव मार्किंग के लिए, और एक मार्क का एक क्वेश्चन हो नेगेटिव मार्किंग, इसमें भी वन बाई फोर बताई गई है। और थर्ड ऑप्शन आपको बोला है कि जो वन फिफ्टी टोटल क्वेश्चन है उन सभी में नेगेटिव मार्किंग हो और ये कितने की, ये भी वन बाई फोर की रहे। तो फ्रेंड्स आई होप आपको ये क्लियर हो गया होगा कि किस किस तरह से आयोग ने आपको ऑप्शन दिए हुए हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ इस मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए और अपने फ्रेंड्स तक भी शेयर कीजिए इस वीडियो को, ताकि उन लोगों के मन में भी जो भी कंफ्यूजन हो वो क्लियर हो जाए और सभी को जो भी आयोग की नई ये नीति आई है वो पता पड़ जाए, ठीक है। तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने फ्रेंड्स को भी शेयर कीजिए, उनसे भी सब्सक्राइब कराइए। Thank you for watching Board Exam Warriors. Do like, share and subscribe my channel for such useful and informative videos. Thank you friends, thank you so so much. Thank you.